अब जो नई लाइन लगाई है चखने पानी नहीं आ रहा रहा है कोई गरीब को कोई नहीं देखता है नमस्कार स्वागत है आपका जेजैन नियूस वे और मैं हूँ आपके सार निशाव उपरेती हल्दवानी को कुमाओं का प्रवेश्द वार का जाता है ऐसे में हल्दवानी की जीवन रेखा की रूप में देखे जाने वाली गौला नदी ही है जो एक बहुत बड़ी आबादी को बसाए हुए है गौला नदी के चलते बहुत से घरों में पानी सप्लाई होता है लेकिन अब बास सामने आ रही है कि गौला नदी का पानी प्रदूशित हो गया ऐसा हम नहीं, बलकि जल्संस्तान की जांचि बोर्ट कह रही है कि जो गौला नदी का पानी है, वह पीने लायक तो दूर, बलकि नहाने लायक तक नहीं वचा है ऐसे में सवाल ये है कि अब जिनके घरों में गौला नदी से पानी सप्लाई होता है वो लोग आखिर अब क्या करेंगे किस तरह से वो जीवन गुजारेंगे किस तरह से वो अपनी पानी के आपूर्थी को पूरा करेंगे ऐसे में हम भी ग्राउंड जीरो पर निकले हैं लोगों से पूचेंगे और जानेंगे कि गौला नदी के चलते जो प्रदूशित पानी के प्रदूशित होने की बास सामने आई है वो कितनी सच है और कितनी जूट आपको नाता संपनी पानी ना कोई परदूशित के समय पर गंदा आता है तो किस तरह से जीवँदे आपन करते हैं ऊण पेले हैं जो जयते हैं जो एक नज कर दा शाथ ए वारिज लन पानिो ता टेख के दीनल आताई है लेकिन साफ आता है उठका और हो पता पानी को ले लेकर कितती समस्य हैं, बहुत समस्य हैं पाणी को ले लेकर किया हैं बीचारेथ, गरीब वाती हैं सेर्क लेकर भर को संहित, तो बतारहें कि पानी आता है यहां पर पानी पानी शह ही जुट्र होती है जिड Herr होती भी और और भी एक काव गंधर उढसिए पानी भीर कोता है। न GOOD नśniejकाङ यह इस फанич इनकेश्ट करुद्र है यह नियुक ना एक दद। बुखार और यह बुखार है यह सर्म ट्रांगों में यह सही पानी की व्यो यह आ आप देखिए एक यह में बारी फानी में सब्सक्राइब करता है जब करते हैं जोड़ते हैं कल को फिर हम साथ जोड़वाते हैं कोई काम कोई ढंका ने कितने समय से समस्या वनी विया कहां तक आपको बताए दिये जाए जब यह वोड लेने आते हैं तब नहीं कहा जाता है कि पहले पानी ठीक करो तब हम वोड देंगा यही कहा जाता है फिर कुछ टेम काम करां दिखा दिया काम करां फिर एक भरोस हो जाता है यह काम कर रिया उसका जीतने वाला काम रूप किया खतम कोई काम नहीं होता है यहां पानी के अगर समस्या बनी वी है गंदा पानी आ रहा है तो आवाज उठाईए नमस्कार एक महीने में दो दो तू तिन दफाई नहीं आ रहा है। आग्याज तो पानी नीया था-टी אצा जाते पानी सही नी यारा गन्दा जारा काैसी पानी नी आ रीया के सिपर पूर पूर दो चार महिने परसाणी पानी उंपीनकी पानी नी या कि इतना महेंगा क्यों आ रहा है पानी पी रहो तुम बीमारी उतनी पैसे उठा रहा है बच्चों में लगा पैसे लगा है इनको दें पानी के लिए फिरीका फिरीके जाना हो गया हम पाई यूशनी करना पानी तो चिकात की गई है तो देखा अपने हापे मैं बात बताने चाहूंगी इन महिला नहीं आवाज उठाई तो इनकी आवाज सुनी गई और इनका पानी है वो कुछ दिनों में ठीक आने लगा था लेकिन हाल फिलाल में पानी दुबारे गंदा आने लग गया है ऐसे में जब हमने अपनी रिपोर् सवाल नहीं उठा रहे हैं प्रशाशन से सवाल नहीं पूछने हैं कि पानी गंदा आ रहा है तो पानी साफ कब तक आएगा और जो नई पाइपलाइन यहां पर बिचाए गई उसमें पानी क्यों नहीं आ रहा है हलाकि जब हमने कुछ लोगों से बात करनी चाही तो वो कु मजबूर ही होंगे इसलिए सवाल उठाईए और आपके सवाल को सरकार तक पहुचाने का काम जेजैन हमेशा से करता आ रहा है और हमेशा करता रहेगा तो फिलाज जेजैन की खासी पूर्ट पे इतना ही मैं अपनी संयोगी शिल्पा किसान निशा उपरेती जेजैन नियू